नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक बहुत सुंदर सी हथेली हमारे सामने है। आपकी हथेली का आकार यहाँ पे आयताकार किस्म का है। निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति पॉजिटिव सोच रखने वाले होते हैं, सकारात्मक सोच रखने वाले होते हैं और अपने जीवन में ज़्यादातर मामले में निरंतर आगे बढ़ने की सोच ऐसे लोगों की रहती है और कर्म भी ये उसी दिशा की ओर ले जाते हैं। एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व आपका है, ये आपकी हथेली बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। दूसरी बात देखें, हथेली की रंगत यहाँ पे बहुत खूबसूरत है, बहुत सुंदर है। जीवन में कैसी भी परिस्थितियाँ हों, अनुकूल हों या प्रतिकूल हों या समस्याएँ आ जाएँ, तो भी ऐसा व्यक्ति छोटी से छोटी चीज़ों में भी खुशियाँ ढूंढता है और अपने जीवन का पूरा लुत्फ उठाता है और जीवन में सौभाग्यशालिता को प्राप्त होता है। ये एक्चुअल जीवन की गाथा ये लोग जानते हैं, ठीक है। ये आपकी हथेली आपके बारे में बता रही है। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपके जो निम्न मंगल है और आपका जो उच्च मंगल है, ये दोनों पुष्ट और सुंदर अवस्था में है, बहुत खूबसूरत हैं और पुष्ट हैं, सुंदर है। पराक्रम आपके अंदर बहुत अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव है। और दूसरी अगर हम बात करें, ये मंगल बता रहा है कि जीवन में कितनी भी परेशानी आ जाए, समस्याओं में आप आ जाएँ, लेकिन मंगल के कारण अपने आप को हार नहीं मानेंगे, लगातार लगे रहेंगे, जूझते रहेंगे और देखेगा नेचर भी बड़ा अलबेला रहेगा और है, दूसरों की सेवा करने के लिए भी तत्परता है, दूसरों के साथ खड़े होने वाले लोगों में से एक है, दूसरों की भी मदद करने वालों में से एक है। अपना पेट और अपनी मदद तो हर इंसान करता है, लेकिन एक्चुअल इंसान वही होता है दो जो समय पे दूसरों के साथ खड़े हो, दूसरों की मदद करे, दूसरों की सेवा भी करे। यही तो इंसानियत है और यही आपका मंगल दे रहा है। ऐसा अलबेला नेचर आपको देता हुआ ये दिखाई दे रहा है। एक बात बहुत अच्छी है आपके अंदर, अपने कामों में आप बड़ी मुस्तैदी से लगे रहते हैं और यही चीज़ आपको बड़ी खास बनाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और यहीं से आप देखेंगे, जीवन काल के छप्पनवें वर्ष से। यहाँ पे आप शानदार तरीके से देखें तो एक रेखा इस तरह से जाती हुई यहाँ पे इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है शनि की तरफ। ये क्या बता रही है? जैसे जैसे ये पुष्ट होगी, सुंदर होगी, शनि से मिलन करेगी, वैसे वैसे जो है इसके गुणों में निखार आएगा। राहु शनि से छप्पनवें वर्ष में मिलन कर रहा है, शनि के गुणों में वृद्धि कर रहा है और ये कर्म को देखता है, नौकरी का मालिक है, भाग्य स्थान है। आपका जो तरक्की है यहाँ पे, मानी धन में बढ़ोतरी कटती है, ये धन में बहुत बड़ी वृद्धि होने वाली है जीवन के काल के छप्पनवें वर्ष से। राहु शनि से मिलन कर रहा है, शनि के गुणों में वृद्धि कर रहा है, कहीं ना कहीं छप्पनवें वर्ष से व्यापार में अपार सफलता के योग बन रहे हैं। एक चीज और है इसके साथ साथ, यहाँ पे आप देखेंगे एक रेखा जो है प्रतीत हो रही है कि यहाँ से निकलकर यहाँ पहुँच जाए। अगर ये रेखा पहुँचती है, अभी कहा नहीं जा सकता, उदयमान स्थिति में है, अगर ये पहुँचती है तो अपने कार्यों में विस्तार तो पाएँगे, यश पाएँगे, लेकिन नेम फेम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। दूसरी बात है, यहाँ से एक रेखा जा रही इस तरह से, ये अगर आप ध्यान से देखें इस प्रकार से जाती हुई यहाँ पे नजर आ रही है, ये इस प्रकार से। ये भी जितनी स्पष्ट होती जाएगी, जितनी सुंदर होती जाएगी, आपका जो सफलता का स्तर है उतना ही बढ़ता जाएगा और प्रगति भी अच्छी होती जाएगी और व्यापार में कहीं ना कहीं बहुत बड़ी सफलता के योग बनाती जाएगी। लेकिन थोड़ा सा जो है यहाँ पे चंद्रमा अनबैलेंस हो गया है और ये रेखा अगर पुष्ट होती है तो व्यापार के लिए तो बहुत अच्छी है, व्यापार में सफलता भी मिलेगी, आपका व्यापार फैलाएगा भी। लेकिन अगर ये खराब होता गया, बहुत ज़्यादा उठता गया या बैठता गया, अनबैलेंस होता गया, तो पेट की समस्याओं को भी देता हुआ दिखाई दे रहा है। डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखना पड़ेगा। कुछ समय तक ये मन को गड़बड़ रखेगा, मानसिक परेशानी भी देगा ही देगा, चाहे आप लाख प्रयास कर लें, लेकिन ये देगा। और कई बार ये भावुकता कर सकता है, भावुकता दे सकता है, भावुक ज़्यादा हो सकते हैं या इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में मन अच्छा नहीं रहता है, काम में मन नहीं लगता है, या जो है मन बेचैन हो जाता है, मन भटकता है, मन खराब सा रहता है। इस प्रकार की शिकायतें भी कुछ समय तक रहने वाली हैं।
और नींद आने में भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो सकता है या शरीर का जो हार्मोनल सिस्टम है उसमें उतार चढ़ाव आ सकते हैं। तो उसके लिए थोड़ा सा चंद्रमा को ठीक करें, स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ें ठीक रहेंगी, मन ठीक रहेगा तो सब कुछ ठीक रहता है। तो थोड़ा सा इसका ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा बहुत सुंदर दो चीज़ें देख लीजिएगा। एक तो आपका जो मणिबंध है ये वाला, इसमें देखेंगे आपको आपकी जो है मणिबंध में दो रेखाएं हैं, दो लकीरें हैं कुल, जो फोटो में दिखाई दे रही हैं, दो लकीरें हैं। इनका अर्थ है कि आप अपने जीवन काल में स्वयं के परिश्रम से, स्वयं के पराक्रम से श्रेष्ठ सफलता आपने अभी तक हासिल की है और आगे भी केवल और केवल स्वयं के ही ज़्यादा परिश्रम से, स्वयं के ही ज़्यादा पराक्रम से श्रेष्ठ सफलता को हासिल करेंगे। ये दो रेखाएं बता रही हैं कि कहीं ना कहीं जीवन काल का जो प्रारंभिक दौर था वो थोड़ा सा संघर्षों से युक्त था और उसी संघर्ष के बदौलत आपने अपने जीवन काल में हर सुख को पाया है, हर सुख का भोग किया है। आगे भी आने वाले समय में अपने स्वयं के पराक्रम से, स्वयं के परिश्रम से हर सुख का भोग करेंगे, हर सुख को पाएंगे। बहुत सुंदर है। ऐसा व्यक्ति स्वयं के बलबूते पे कुछ करने वाला होता है और ये गुण आप में आपका केतु दे रहा है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पे अब अगर आप देखें कुछ लकीरें पैदा होती हुई यहाँ पे छोटी-छोटी गौण गौण दिखाई दे रही हैं। कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता मन में बनी रहेगी, ये चीज को ये बता रही है। ठीक, अब देखिएगा ये आपका मरकरी का माउंट है, इसको क्या कहते हैं? बुद्ध का पर्वत। यहाँ पे आप देखेंगे इसकी उंगली सीधी खड़ी है और आपकी सूर्य की उंगली के पहले पौरवे तक पहुंच रही है। अत्यंत श्रेष्ठ, कम हाथों में मिलेगी लेकिन ऐसी उंगली मिलेगी। और आप प्रैक्टिकल रूप में देखेंगे ऐसा व्यक्ति आपको व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलेगा, व्यापार करता हुआ ऐसा व्यक्ति नजर आएगा। व्यापार के गुण ऐसे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा आपको मिलेंगे। अगर ऐसा व्यक्ति व्यापार न कर रहा हो, नौकरी कर रहा हो, चाहे वो प्राइवेट नौकरी करे चाहे वो सरकारी नौकरी करे, अधिकारी लेवल का व्यक्ति होगा, उच्च वर्ग का व्यक्ति होगा, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होगा, ये निश्चित है। क्योंकि ऐसे लोगों की जो कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं वो कमाल की होती हैं, बोलने की जो क्षमता होती है वो बहुत अच्छी होती है। ऐसे जातक अपने बलबूते पर कुछ करने वाले होते हैं और ये गुण आप में सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। और ध्यान रखिए, जब कनिष्ठिका अपनी स्थान पे इस प्रकार से लंबवत खड़ी हो और इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही हो, तो ऐसा व्यक्ति स्वयं उद्यमी तो होता ही है, कुछ ऐसे करने की फितरत में भी रहता है जिन अच्छे कार्यों के लिए लोग उन्हें सदैव याद रखें, और ये कला आपके अंदर है। अब एक और विशिष्ट बात देखिएगा, आपकी हथेली में हंड्रेड परसेंट यही आप निकलेगा। देखना आप, आपकी हथेली में जो ये सूर्य का पर्वत है, ठीक है, उसकी जो उंगली है वो भी सीधी खड़ी है यहाँ पे, और बृहस्पति की उंगली से बड़ी दिखाई दे रही है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। हमारा हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र कहता है कि हंड्रेड परसेंट ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यश की प्राप्ति करता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और अपने जीवन काल में आने वाले समय में निश्चित रूप से सफलता बहुत बड़ी मात्रा में आपको मिलेगी। ये यहाँ पे ये बता रहा है। आपकी हथेली में राजयोग की उत्पत्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब ये जो राजयोग है, ये राजयोग 99.9% नहीं, 100% एक्यूरेट राजयोग है। इसका फल मिलता ही मिलता है। अब एक बहुत अच्छी बात क्या है कि ये राजयोग के बारे में किसी भी शास्त्र में नहीं लिखा गया है, किसी भी ग्रंथ में नहीं लिखा गया है, चाहे वो हस्तरेखा का हो, चाहे समुद्र शास्त्र का कोई भी ग्रंथ हो, नहीं लिखा है। ये हमने कुछ रिसर्च की है, ठीक है। अब उस रिसर्च पे हमने लोगों को जब बताया है तो आपके द्वारा हमारे पास इसका फीडबैक जो आया है वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट आया है। किसी ने टिप्पणी के द्वारा, किसी ने जो है व्हाट्सएप पे मैसेज द्वारा, किसी ने फ़ोन के द्वारा, किसी ने आईडी, मेल आईडी से मुझे इसके बारे में बहुत सुंदर फीडबैक दिया है और एक्चुअल चीज़ें हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट निकली हैं। जिसकी भी हथेली में ऐसा राजयोग मैंने देखा वही चीज़ निकली है। और बड़ी ताजुब की बात है कि इसमें एक परसेंट भी इधर उधर नहीं रहा। क्या बन रहा है, बड़ा सरल तरीके से देखिएगा। क्या हमने देखा क्या आपकी हथेली में बन रहा है। देखिएगा हमने क्या पाया है कि जब ये मरकरी का माउंट वाली जो उंगली है सीधी हो या झुकी हुई हो और सूर्य पर्वत के सूर्य उंगली के पहले पूर्व तक पहुँच रही हो, सूर्य उंगली लंबी हो और बृहस्पति की उंगली से बड़ी हो और मिडिल फिंगर से छोटी हो और बृहस्पति का पर्वत सुंदर और पुष्ट अवस्था में हो, आपका भी ठीक है।
तो ऐसे में 99.9 परसेंट मामले में व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाला होता है। एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर इस व्यक्ति को सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने का मौका न मिला हो तो ऐसा व्यक्ति व्यापार में जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है, व्यापार के कारण जाना जाता है। एक पहचान बनती है ऐसे लोगों की और ये राजयोग आपकी हथेली में है। या तो आप सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में होंगे या व्यापार के क्षेत्र में होंगे। निश्चित तौर पे इस इन्हीं क्षेत्रों में आपकी प्रगति भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। ठीक है, राजयोग का फायदा भी आने वाले समय में आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो ये राजयोग बनता है। ठीक है, अब आप जो है जो वीडियो देख रहे हैं वो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और उनकी हथेली में इस प्रकार का योग बन रहा है, तो कौन सी नौकरी में वो बहुत जल्दी और बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करेंगे, क्या पद में करेंगे? अगर सरकारी नौकरी की प्राप्ति हो गई तो बृहस्पति को देखना चाहिए। बृहस्पति सुंदर है ना, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर आप मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पे जल्दी और बहुत बड़ी कामयाबी आपको हासिल होगी। यदि आप व्यापार की तरफ जा रहे हैं, निश्चित रूप से व्यापार में भी उत्कृष्टता हासिल होगी और एक यूनिक पहचान आपकी बनेगी समाज में। ये राजयोग इस चीज़ को बताता है। बड़ा सरल है ये राजयोग बताता है। अब देखिएगा, ये उंगली भी आपकी सीधी खड़ी है और ये शनि की उंगली है, मिडिल फिंगर इसको कहते हैं, लंबी है, सीधी है, बहुत ज़्यादा मेहनती है, कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व है, मेहनत में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन एक छोटी सी नेगेटिव चीज़ भी है यहाँ पे। क्या है, आप देखेंगे जो आपकी रिंग फिंगर है, जो मिडिल फिंगर है, इसके बीच में गैप दिखाई दे रहा है और ये नेगेटिव है। ये शनि के नैसर्गिक नेगेटिव गुणों में वृद्धि करता है। जब शनि की साढ़े साती होती है, शनि ढैया में होते हैं, शनि बकरी में होते हैं, शनि रुष्ट होते हैं, तो इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। ये निश्चित पड़ेगा ही पड़ेगा। ये इस चीज़ को बताता है। अब यहाँ पे थोड़ी सी एक चीज़ और देखिएगा, यहाँ पे ये बृहस्पति का जो है माउंट दिखाई दे रहा है, आचार्य बृहस्पति जी हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले ये प्रथम आचार्य हैं, देवताओं के गुरु हैं ये। ठीक है, इनकी जो उंगली है इस तरह से झुकती हुई दिखाई दे रही है, कर्व ले रही है पूरी तरह से और मिडिल फिंगर की तरफ इसका झुकाव है। क्या बता रहा है? धार्मिक भावनाएं आपके अंदर बहुत बड़ी मात्रा में रहेंगी। अपने आराध्य के प्रति, अपने इष्ट के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और एक श्रद्धा भावना अटूट रहने वाली है। एक दयावान व्यक्तित्व रहेगा, परोपकार की भावना रहेगी और निष्ठुरता है, क्रूरता है, खड़ूसपन है, आपको नहीं छू पाएगा। और इसका कहीं ना कहीं सामाजिक दायरे से देखा जाए तो सामाजिक दायरे से इसका आपको फायदा भी मिलेगा, ये यहाँ पे बता रहा है। ठीक है, अंगूठा देखें तो एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाला व्यक्तित्व है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी यहाँ पे दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन चंद्रमा जो है अच्छा नहीं है, इसको ठीक जरूर करें, नहीं तो ये मानसिक परेशानी देगा, संघर्ष देगा, मन को खराब रखेगा, पेट वगैरह की दिक्कत देगा या शारीरिक कष्ट भी दे सकता है। तो इसको समय रहते ठीक जरूर करें। साथ में अगर आप बृहस्पति को देखते हैं तो ये शनि की तरफ भागते हुए दिखाई दे रहे हैं। परिवार को लेके कुछ चिंताएं या परिवार से संबंधित कुछ परेशानियां, समस्याएं जन्म ले सकती हैं, इस बात की ओर ये इशारा कर रहा है। ठीक है ना, परिवार को लेके कुछ चिंताएं रह सकती हैं या पारिवारिक समस्याओं से जूझना पड़ सकता है आने वाले समय में कुछ समय तक। बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन छोटी सी है, इस बात से हम जो है वो नहीं कर सकते हैं। हाँ, बृहस्पति का पर्वत सुंदर और पुष्ट अवस्था में है, श्रेष्ठ व्यक्ति है, अपने जीवन में स्वयं तो उन्नति करते ही करते हैं, जो आपसे मन से जुड़ता है या आपके संसर्ग में आता है, कहीं ना कहीं आप उसे भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करते हैं, सहयोगी की भूमिका निभाते हैं। लेकिन आप स्वाभिमानी भी बहुत ज़्यादा हैं। अपने क्षेत्र में अच्छा खासा नॉलेज अर्जन करने वाला व्यक्तित्व आपका है और एक न्यायप्रिय व्यक्तित्व है। ज़्यादातर मामलों में आप अपनी बातों का निर्वहन करने वाले हैं और धार्मिक भावनाएं भी आपके अंदर बड़ी मात्रा में हैं, परोपकारी भी हैं। और देखिएगा किसी भी व्यक्ति की हथेली में अगर बृहस्पति इस प्रकार से सुंदर हो, पुष्ट हो, तो ऐसा व्यक्ति नॉलेजेबल व्यक्ति होता है, विद्वान होता है, आत्मज्ञान ऐसे लोगों के अंदर रहता है और जीवन में बृहस्पति जी की वजह से अपार मान सम्मान ऐसे लोगों को मिलता है। जीवन में बहुत सारा सम्मान ऐसे लोगों को मिलता है, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महल की ऊंचाई हो, हर जगह ऐसे व्यक्तियों को सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है और सम्मान मिलता ही मिलता है।
बृहस्पति अगर इस प्रकार से हो जैसे आपकी हथेली में है तो समस्याएँ तो सब व्यक्ति के जीवन में आता है। हर व्यक्ति के जीवन में समस्याएँ हैं, आपकी भी आएँगी और आती रही हैं। लेकिन क्या होता है कि अनिष्ट नहीं कर पाती हैं। आती हैं, थोड़े दिन परेशान ज़रूर करती हैं, लेकिन जैसे आई थी वैसी चली भी जाती है, अनिष्ट नहीं कर पाती है। तो ये आपका बृहस्पति आपको देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, यहाँ पे आप देखेंगे आपकी हृदय की लकीर इस तरह से जाती हुई और सीधा आचार्य बृहस्पति से ही युक्ति बना रही है। ये भी बहुत श्रेष्ठ है। ये आपके व्यक्तित्व को बता रहा है कि आप ऐसे व्यक्ति हैं कि जो केवल अपने स्वार्थ या अपने परिवार के स्वार्थ के लिए नहीं सोचते हैं, बल्कि सबके लिए सोचने वाले व्यक्ति हैं। ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज अर्जन करते हैं, बुद्धिमत्ता से काम करने वाले हैं, तेजस्वी भी हैं। प्रेम के मामले में भी बहुत सर्वश्रेष्ठ है। दिखावे के लिए प्रेम नहीं करते हैं, जिसको प्रेम करना हो हृदय से ही प्रेम करते हैं। जो आपका साथ निभाता है, अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व है आपका। लेकिन स्वाभिमानी है, और स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आता है। दिक्कत तो नहीं है, लेकिन ईगो प्रॉब्लम भी है। हाँ, निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका है। आने वाले समय में ये चीज़ बता रही है कि चाहे आप व्यापार ही करें अपने जीवन में, चाहे नौकरी करें, चाहे और काम करें, एक श्रेष्ठ जीवन आपका रहने वाला है। हाँ, थोड़ा जो है चंद्रमा का जरूर ध्यान रखेंगे, चंद्रमा का उपाय जरूर करेंगे। यहाँ पे से एक रेखा इस तरह से मिल रही है। इस पे आपके जो एलिमेंट हैं, आपके जो पंच तत्व हैं, उनके अनुसार जो आपके इष्ट देव हैं वो इस भूवैकुंठ के, इस भूवैकुंठ धाम के स्वामी भगवान बद्री विशाल जी हैं। उनकी साक्षात कृपा आपके ऊपर है। अगर आप जीवन में अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो आने वाले समय में जिस काम में हाथ डालेंगे ज़्यादातर उसमें पूरी सफलता की प्राप्ति करेंगे। इसके अलावा समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान के पात्र भी होंगे। अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से एक रहने वाले हैं, ये बता रहा है। लेकिन अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, परिवार के स्वार्थ की पूर्ति के लिए अगर कोई गलत काम करते हैं तो यही चिन्ह आपको रसातल की ओर ले जाएगा और फिर उससे उबारना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, नहीं उभर पाएँगे। इस चीज़ का भी ध्यान आपको रखना पड़ेगा। थोड़ा सा देखें तो यहाँ पे बृहस्पति इस तरह से झुक रहा है और यहाँ पे जो है बहुत छोटी छोटी गौण रेखाएँ काट रही हैं।
पारिवारिक समस्याओं को जन्म देता है, पारिवारिक उलझन को जन्म देता है ये, ठीक है ना। और विशेषतर इस प्रकार से चंद्रमा भी हो तो कहीं ना कहीं कलह की स्थिति को भी जन्म देता है ये, और मानसिक तनाव की स्थिति को भी जन्म देता है। तो इसको शनि को, बृहस्पति को और क्या है आपका चंद्रमा को एक सीध में लाना पड़ेगा, तब जाके चीज़ें बहुत बेहतरीन रहती हैं, बहुत अच्छी रहती हैं और जीवन में जो है व्यक्ति उलझन में, समस्याओं में नहीं फंसता है। यहाँ पे अगर हम मस्तिष्क की रेखा देखें, इस प्रकार से आती हुई दिखाई दे रही है। बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा है, मस्तिष्क शक्ति बहुत सुंदर है आपकी, ये इस चीज़ को बता रहा है। यहाँ से देखेंगे एक रेखा इस प्रकार से जाती हुई और यूं जा रही है, लेकिन अभी इसका अच्छा फल नहीं मिल पा रहा है। ये तकरीबन तकरीबन साढ़े तीन वर्षों के बाद अच्छा फल देगा। आपका राहु, आपका जो है जिसको हम कहते हैं बुध से युक्ति बनाएगा, व्यापार में कहीं ना कहीं अपार सफलता का योग आएगा। लेकिन साढ़े तीन वर्षों के बाद जब व्यापार अच्छी खासी स्थिति में बढ़ रहा हो तो थोड़ा सा एक चीज़ का ध्यान दें, वाद विवाद में न फंसे, बिना बात की उलझन में न फंसे और लोहे वगैरह से दूर रहे। दो चीज़ों का ध्यान रखेंगे, क्योंकि राहु जब बुध से युक्त बनाता है तो व्यापार में तो अपार सफलता देता है, लेकिन कहीं ना कहीं वाद विवाद में कोर्ट कचहरी का मामला बनाता है। ये मैंने प्रैक्टिकल देखा है, जबकि शास्त्रों में ये लिखा है कि व्यापार में अपार सफलता और धन में भारी वृद्धि, लेकिन मैंने कुछ लोगों की हथेली में ये चीज़ देखी है, तो इस चीज़ को मैंने ये चीज़ पाया है कि जब ये पुष्ट और सुंदर हो जाती है, व्यापार में तो बहुत बड़ी सफलता दिलाती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो है फालतू की चीज़ों में उलझा लेती है, वाद विवाद में उलझा लेती है, जिसके कारण कहीं ना कहीं व्यक्ति को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। और इसमें लोहे वगैरह की चीज़ों से सावधान रहना पड़ता है। मानी गाड़ी चला रहे हो या कुछ भी हो, उसमें चोट फटाक का डर रहता है, स्वयं अगर चला रहे हो तो। जब ये व्यापार में भारी वृद्धि देना शुरू करे तो दो ढाई तीन साल तक आप थोड़ा वाद विवाद से दूर रहेंगे और लोहे की चीज़ों से दूर रहेंगे तो चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगी। इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ में आप देखेंगे यहाँ से व्यापार की रेखा और यहाँ से करियर और धन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है और फिर करियर और धन की रेखा इस तरह से जा रही है, ठीक है। निश्चित रूप से यहाँ पे एक जो है त्रिकोण बन रहा है। आने वाले समय में धन का संचय अच्छे खासा होगा और खर्चा जो है कहीं ना कहीं खर्चे पे रोक लगेगी, खर्चा कम होगा।
जीवन की रेखा इस तरह से जाती हुई सीधा पीछे की तरफ जा रही है, बहुत श्रेष्ठ। ऐसा व्यक्ति ज़्यादातर मामले में निरंतर उन्नति करता है और जीवन में बहुत बड़ा कष्ट, बहुत बड़ा संकट या गंभीर बीमारी नहीं आती है, संभावना यही रहती है। इस प्रकार की अगर जीवन रेखा हो, परिवार के प्रति भी समर्पण की भावना ऐसे लोगों के अंदर रहती है। ये व्यक्ति के उच्च व्यक्तित्व को बताता है। अगर यहाँ पे इस प्रकार से ये हो तो व्यक्ति धर्म के मामले में, अध्यात्म के मामले में रुचि लेने वाला भी रहता है और धार्मिक प्रवृत्ति का भी ऐसा व्यक्ति रहता है। यही आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है इसको हम कहते हैं शुक्र का पर्वत। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना जरूरी होता है। आपकी हथेली में देखें सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है ना, तेजोमय अवस्था में न, आप भी तेजस्वी हैं। आपका चेहरा भी कहीं ना कहीं बहुत सुंदर है, सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर विद्यमान है और हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी आपके अंदर है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा यहाँ पे दिखाई दे रही है। हाँ, परिवार का सपोर्ट भी मिलेगा आने वाले समय में, परिवार का सुख भी मिलेगा और आप भी परिवार के प्रति समर्पण रहेंगे, समर्पित रहेंगे। बहुत केयर करने वाला व्यक्तित्व आपका रहने वाला है, ये यहाँ पे बता रहा है। वर्टिकल लाइनें भी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। कार्य के प्रति जुझारूपन है। जिस कार्य को हाथ में लेते हैं, जब तक पूरा नहीं करते हैं तब तक उसको छोड़ते नहीं हैं और ये खूबी आपको दूसरों से अलग बनाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये पुष्ट और सुंदर है, लेकिन बृहस्पति का पर्वत शनि की तरफ झुक रहा है। ऐसी स्थिति में ये हल्के रूप में नेगेटिव प्रभाव भी देता है। कई बार व्यक्ति को ऐसे में मानसिक संकटों का सामना करना पड़ता है। कोई ना कोई चिंता बनी रहती है, उलझन बनी रहती है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी व्यक्ति को लगता है कि कुछ ना कुछ अभाव की स्थिति है। और जो सुख है उस सुख का पूरा भोग व्यक्ति कम कर पाता है। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करिएगा, निश्चित तौर पे इसका फायदा बड़े रूप में आपको मिलेगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल की बात हमने यहाँ पे पहले ही कर ली है, बृहस्पति की बात भी कर ली है। शनि, शनि आपका अच्छा है, इसमें कोई भी जो है टकराव नहीं है, कोई भी गलत चीज़ यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। सूर्य में जो रेखा है ये बहुत सुंदर है।
यश की प्राप्ति निश्चित तौर पे जीवन में होगी, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, ये यहाँ पे दिखाई दे रही है। यश की रेखा है तो दिखाई दे रही है। एक रेखा यूँ जा रही है, एक रेखा यूँ जा रही है और हृदय की रेखा यूँ आ रही है, दो दो त्रिकोण बन रहे हैं। जीवन काल के छप्पनवें वर्ष के बाद ये जो चिन्ह है वो बुद्धिमत्ता में वृद्धि करता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं व्यक्ति कला का पारखी और सिद्धहस्त हो जाएगा। ये निशान इस बात का गवाह है कि धनी होंगे। ये धनी होने की सूचना है, निशानी है। संभव है, असंभव नहीं है। कहीं ना कहीं करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बना लेंगे। पैतृक रूप से कितना भी निर्धन है, आर्थिक संपन्न ना भी है, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर, अपनी पुरुषत्व के बल पे, अपने पराक्रम के बल पे अच्छा खासा धन और अच्छी खासी प्रसिद्धि को आप कमाएँगे। हाँ, वर्तमान समय में देखें तो सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है, जिसके कारण आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है। तो इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे कहीं ना कहीं पड़ रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य है, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली है, चाहे उत्साह है, चाहे ऊर्जा है, ये चीज़ें कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव पे है। क्या करना है आपको इन चीज़ों को परस्पर लाने के लिए? आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया करनी है। यदि आप प्रैक्टिकल रूप से, अनुशासनात्मक ढंग से दिए गए समय तक और दिए गए समय से ये क्रिया करते हैं, टाइमिंग का ध्यान रखते हैं, तो धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाएँगे और कहीं ना कहीं आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा, ये निश्चित है। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगे। और इसका मैं बहुत विधिवत तरीके से उपाय भी आपको दे दूँगा। यहाँ पे अगर देखें इस प्रकार की लकीर है बुद्ध के पर्वत पे, मानी व्यापार के गुण बहुत अच्छे हैं, लेकिन बुद्ध का पर्वत थोड़ा अभी बैठा हुआ है, तो अगर व्यापार कर रहे होंगे तो मध्यम स्थिति का फिलहाल रहने वाला है इस बात की, और ये जो है संकेत कर रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके आपके व्हाट्सअप नंबर पे ऑडियो के माध्यम से और लिख करके भेज रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।